असलाम अलेकूम वेल्कम टू लफ्टकर की यू केंड़ बेस प्लेस फॉर इजी कोकेंग गुड़ वाली सेम्याज बिना रहे हैं 375 ग्राम गुड़ है एक बाकिट है समयों का आदा किलो का ठीक है और 3 टेले स्पून घी ले ले लें और जो भी आप यूज करते हैं सबसे पहले गुड़ को दो गलास पानी डालके चूले पे चड़ा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से डिजॉल्व हो जाए ठीक है हलकी आच पे इसको पकने दे और इसको गुलने दे इस तरह हमारी चार्ष तियार हो जाएगी पिर चार्ष के अंदर आप यां तो गी डालने या गी को अलग से तरक के जैसे गी गरम करके और लाइची बेशिक उसमें अगर डालनी है तो डालने है और फिर उसमें चार्ज जो हमने बनाई थी गुड़ को डिजॉल्व करके वो हम डाल देंगे उसमें और उसको उबाल आने देंगे जब उसमें उबाल आ जाएगा ठीक है जैसे आप देख रहे हैं तो अब हम इसमें सवईया डाल देंगे आदा किलो का पैकेट है जिसको तोड़ लिया है पैकेट में से निकाल के और आप अपनी मर्जी का साइज रख सकते हैं छुट-छुटी तोड़ सकते हैं बड़ी तोड़ लें और फिर उसको हम शामिल कर देंगे गुड़ की चार्श में यह मेरी सासमा डाल रही है सवईया क्योंके मुझे अनेसली नहीं बिनानी आती गुड़ वाली सवईया और मैंने सोचा के मैं भी सीखनो अपनी सास से और आपको भी सिखा दूँ और अब हमें एक्चली चाहिए के सवईया डूट जाएं चार्श के अंदर ठीक है तो अब जैसे के नहीं डूब रही तर इसमें पानी डाल दें और इतना पानी डाल दें कि उसको कवर कर दें सवईयोंको ठीक है, सिर्फ इसमें एक दो चीजें हैं जिनका थोड़ा ख्याल रखना है कि पानी कितना कि डालना है, अभी वैसे थोड़ा पानी वार उसमें डल सकता था और कवर कर दें जब यह उबलने लग जाए, पकने लग जाए तो फिर आप इसकी आंच हलकी कर देंगे, दमवाली और इसको कवर करके ही पकाना है आपने और यह देखें, ठीक है, पंदरा बीस मिनट में, नहीं बीस मिनट तो ज्याद हैं, दस पंदरा मिनट में यह इजीली गल गही थी और रेडी हो बेंग और गली सवईया, नाट वेरी डिफिकल्ट अट अल, सिरफ एक दो बातों आपने ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें मीठा बाद में नहीं डल रहा हूँ गार्णिश कर लें अपनी मर्जी के ड्राइफ रूट से और कोकिंग के टाइम पर भी आप उसमें शामिल कर सकते हैं, अगर आप चाते हैं जबर्दस कितनी अच्छी लग रही है और राइट मैं आपको बता दूँ कि इसमें आपने एक तो प्रोपोर्शन का ख्याल रखना है ठीक है, डेर पाउ गुड है और आदा किलो समईया है अब इस हिसाब से आपने कम ज्यादा कर लेना है क्योंकि इसमें मीठा बाद में तो डल नहीं रहा अगर आप बहुत तेज मीठा खाते हैं तो फिर आप बेर पाउ गुड में थोड़ा सा गुड और डाल लें ताकि आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग हो जाए नमबर टू पानी के लिए एजी सी टिपिया ही है कि समया कवर कर ले वो पानी और उसमें वो कोख हो जाए इसमें थोड़ी सी ट्रिकी डिश इसली है इसमें बाद में यह नहीं नमख कम मैं तो और डाल लिया मीठा कम मैं तो और डाल लिया बट देर वेर इजी इन्शालला दुबारा मैं खुद से भी ट्राइ करूंगी तो ट्राइट मुझे बताएं कि कैसी लिपकी आपको मेरे फादर इल्लौ को बहुत पसंद है यह और वो जान बूझ के मेरे छेड़ने के लिए एकसर कहते हैं कि फराद सवहिया बनाओ ठीक है तो आप मुझे बिनानी हादी है आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपके घर में किसको बिसंद है गोवाली सवहिया कौन हर बग दिमांड करता है इनकी दू सब्सक्राइब माइ चैनल, दू लाइक माइ वीडियो और दू शेयर इट अज सब्सक्राइब जाएं लाइक माइ फेस्बक पच्ट कर दू जू जाएं जाराएं लाइक माइट अपर्ड़्यू